हेलो हांजी सच्ची काल सारे दोस्तानों मेरे वलो मैं है आप जी दा अपना सी ए रुपिंदर सिंग पेटे अपनी सारी डिसकेशन्स हो रही सी की क्रैश कोर्स ओफ प्लस टू अकाउंट एंसी दे उपर लास्ट लेक्चर दे अंदर साड़ी सारी स्लेबस टी डिसकेशन्स होई सी जेदे बिच मैं तो अग्जाम दा कोशन्स पेपर है प्लस टू CBAC as well as पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ट दा कि दा डिजाइन होएगा और हर इक चैप्टर्स और हर इक जो चैप्टर्स दे जो कोशन्स आंदी बेटे जाए वो तो अडेनाल अल्रेडी प्रिविएस क्लास दे अंदर मेरी डिसकेशन होगी सी आज आपा बिटे डिसकेशन करते हैं जो आपने कोर्स दा पहला चैप्टर होएगा और इन्हों आपा बोलांगे पार्टनर्शिप अकाउंटिंग जेदे बिच आपा फंडामेंटल्स और बेसिक्स ऑफ पार्टनर्शिप दी डिसकेशन तो अडेनाल करन जा रहे हैं देखो इस चैप्टर इस चैप्टर नो अजी किने टॉपिक्स दे अंदर डिवाइड़ कीता है अपा देर आर सेवन टॉपिक्स First topic दे अंदर सदी discussion होएगी Basic discussion of partnership accounting मतलब first topic में तो देनाल यह discuss करागा कि partnership accounting है की यह Next one Second discussion दो देनाल होएगी Rules applicable in the absence of partnership deed Then third discussion होएगी Calculation of interest on capital Fourth discussion होएगी Calculation of interest on drawings Then fifth discussion दो देनाल होएगी Preparation of profit and loss Appropriation account as well as partner's capital account in case of fixed partner capital as well as fluctuating partner's capital. Then sixth discussion past adjustment entry और finally last discussion जड़ी में जड़ी तो अड़ेना लोएगी guarantee of profit to partner जड़ा last topic है बेटे, seventh रम पर जड़ा topic है पंजाब school education board दे बच्चेया दे ले रेलिवेंट नहीं है guarantee of profit to partner only applicable for CBSE students last topic सिरफ CBSE students दे बच्चेया दे लेए applicable है Punjab board दे लेए last topic applicable नहीं होएगा एदा मतलब Punjab board दे लेए फस्ट six topics applicable होँगे और CBSE दे लेए जिड़ा होएगा seven topics applicable होँगे अच्छा एक मिनुट बेटे में पहना सारी discussion कर दोँगा कि आप आनू पढ़ना कि में है देखो जेड़े भी है मैं concepts तो आड़े सामने लिख रहे हैं जिनों मैं topics दी discussions दे रहे हैं ऐली है मैं proper slides बना के तो आड़े मतलब स्क्रीन दे अपर आंदी रहेगी मतलब PPT slides जेड़े होंगी हैं जो concepts दे रहे होंगी हैं मेरी पूरी कोशिश होएगी कि maximum of slides तो आड़े अंदी आ रहे हैं ओदे नाल की होएगा कि अपना थोड़ा time save होएगा जिदे नहीं आप इस crash course नो time save complete कर सकाँगी next one कि जड़े अपने questions है और questions भी तानो screen दे अपर आंगे ठीक है जी और questions दी और जो slides दोनों चीज़ा जो आ रही हैं slides और as well as questions होंगे दोना दी PDF दे विच मैं file नो convert करके www.tvschool.in दे उपर upload कर वादा माँगा मतलब इस lecture जब तुसी देखन बैठ रहे हो उस तो पहला तुसी ओ अपना www.tvschool.in दी site दे जागे तुसी ये सारी slides दी आप PDF और as well as जो questions मैं थे बोलाँगा जो questions दे हैं ते solutions दी आप पा discussion करांगे ओ PDF फाइल तुसी डाउनलोड करके होदी hard copy निकालके या होदी soft copy निकालके अपने सामने रखने ना जिदेना मैंनो questions discussion करांदे विच तोड़ी जी असानी हो जाएगी क्योंकि crash course दे अंदर अपा time constraint नो ते आँच रखके अपा सब कुछ completion करना है और होता ही होएगा कि जे तुसी उन्हों अपनी class दे विच जो भी तुसी लेक्चर लगान बैठ रहे हो तो तुसी अपनी hard copy या soft को अपनी mobile या desktop या laptop दे अपर अपनी निकालके बैठोगे solutions दी discussions होएगी तो अटे ना ठीक है बाकि slides भी ता अनुक लास दे अंतर दिखाईया जानगी है as per your convenience अगर तुसी उन्हों डाउन्लोड करके रखो गे ता ज़्यादा बेटर होएगा ठीक है जी next अपन मूव कर देया topic number one दे अपन जी बेटे topic number one दी पहला पर discussion कर देया topic number one सीगा basic discussion of partnership पहला आप तीन-चार मिनिट लगाने है कि partnership की है तुसी slide दे विच देख रहे हो वोगे कि partnership दा मतलग क्यों है देखो partnership दी define करना है अपन वाट इस partnership और define partnership दी डिफाइन करना है अपन वाट इस partnership और define partnership दोना दे अंदर difference उन्दा होंदे है अनु एक्जाम दे वि आपा author the definition आपा हमेशा define कर दे उन्दे है author the definition साटे ले हो थे की हो जन्दी है इक necessary होंदी है जो सानु देनी होंदी है पर accountancy दे अंदर साथे commerce field दे अंदर author दी जगा साटे ले की use उन्देने acts पचा उन partnership दो जो कोई define करेगा ता कोई author नी करेगा the Indian partnership act 1932 इस act दा नाम की है तो आनों exam दे वीच पुछया जा सकते है कि यो केड़ा act है जो partnership form दे उपर applicable होंदे है उस act दा नाम है दी इंडियन partnership act 1932 और ओदे section number 4 दे अंदर partnership नो define कीता हो गया उस section 4 दे अंदर जड़ा देखो तुछी slide दे उपर कि section 4 दे अंदर की लिखिया हो है partnership is the relation between persons देखो partnership is the relation between between persons मुझे persons बोल दिता गया एदा मतलब single person होई गया ही नहीं एदा मतलब two or more persons होंगे इस करके act दे अंदर two or more नहीं किते लिखिया होया act दे अंदर लिखिया होया between persons मुझे दे वर्ड between आ गया clear हो रही है वो ते फिर understood है कि between two or more ही होंगे clear हो रही है इस करके partnership is the relation between persons who have agreed to share the profits मतलब ओ persons होनगे जो profits नो share करनगे मतलब profits in the sense losses भी है नो bear करने पहनगे profits भी है share करनगे देख उसी word पाट रहे होगे who have agreed agreed दा मतलब है कि ओ आपस दे विच एक agreement करनगे और agreement दे accordingly जो नहीं प्रॉफिट्स और losses होनगे ओ आपस दे विच distribute करनगे उन्हों शेयर करनगे और agreement ज partnership deed ही कैसा agreement होंदा है जिए इच पार्टनर अपनी pros and cons जो भी terms and conditions होनगे है profits capital जो ना नो interest on capital मिलना है जो interest on drawings होएगा salary, remuneration, name of business, name of partners, the capital introduced by each partner सब चीजा जो होनगे है ओ पार्टनर दे अंदर mention किती है जानगे है इस करके section 4 दे अंदर देखोना ने की लिखिया है who have agreed, agreed नो तुसी underline करके agreed दा मतलब की है partnership deed क्यों agreement जीदे विचो agree करनगे कि आपने profits में शेयर करन दे लई, carried on by all, carried on by all दा मतलब है कि सारे partners विचो carry कर सकते है मतलब A, B, C तिन partners ने तिनों के तिनों business भी run कर सकते हैं अगर by chance B और C suppose करो कि इंडिया दे विच प्रेजेंट नहीं ने या B और C suppose करो holidays दे ली किते गेवे ने है ता any one of them acting for all मतलब कि अगर A, B, C तिन partners है B और C अगर absence होएगी ता सिरफ Mr. A ही सारे नों act करके partnership business कर लेगा मनलब एक partner सारे यां दे बहाफ जों पर act कर सकते हैं मतलब है definition पूरी हो रही है partnership is the relation between persons who have agreed to share the profits of a business carried on by all or any one of them acting for all next essentials of partnership या features या characteristics of partnership देखो की होएगा two or more persons agreement होएगा partnership deed होएगी business होएगा then mutual agency आपस दे भी चोना दी सहमती होएगी sharing of profits it is based upon the partnership deed अच्छा एक एक एक्जाम दे विचाए question most important question तुसी यह नों mark कर सकते हो आपनी नोटिंग कर लो किते भी यह आपने notebook दे अपर है नोटिंग करो कि minimum number of partners एता चलो understood है कि single person दा पार्टनर बिजनस टे जाए गई नहीं minimum two partners होंगे maximum दे उपर बेटे दियान रखना maximum दे उपर companies act 2013 ने कमेंडमेंट कीती जी section number 464 दे अंदर कि maximum number of partners जड़े होंगे ओंडर तो पर नहीं होंगे actually section 464 of company's act ने restrict कीता सीगा partnership act नो मतलब section 464 जो company's act नहीं बेसिकली हो section है जो ministry of corporate affairs ने जिनने भी उनना दे उपर जो और regulate करनगे जड़े acts नो for example indian partnership act regulate कौन कर रहे ministry of corporate affairs तो उनना ने 464 दे अंदर एक restriction लगाई सीगी कि maximum partners सो but the company's miscellaneous rules लिखलाना अपनी notebook दे उपर the company's अगे bracket miscellaneous bracket close rules comma 2014 एदे विच उनना ने इस limit नो fix कीता है 50 मतलब maximum 100 partners हो सकते ने पर company's miscellaneous rules ने 2014 ने एदी restriction फिल आलगिते लगाई होई है 50 मतलब presently दा limit की होएगी partners दी maximum Punjab partners लेर हो रही है जी काल नो जो 70 करने पहेगे तर rules नो change करके 70 वी कार सकते ने 80 वी कार सकते है 90 वी कार सकते है 100 वी कार सकते है पर अगर 100 तो उपर लेके जाना होया फिर एननो एक्ट दे विच चेंज करना बेगा और जे एक्ट दे विच कोई amendment करनी पहे और पारली amendment दे sessions दे अंदर हो रही है जी फिलाल rules ने prescribe किता है कि maximum number of partners 50 अग्जाम दे विच अपना answer की होएगा maximum number of partners as per the companies miscellaneous rules 2014 किने होंगे 50